हलो स्टूरेंट इस सेशन में हम एक्सरसाइज 2.5 करने से पहले हम उसके कुछ फॉर्मली इसके बारे में पढ़ेंगे जो हमें एक्सरसाइज 2.5 करने में बहुत मदद करेंगे सबसे पहले फॉर्मला है x plus y का whole square, x minus y का whole square, x square minus y square, then fourth है x plus a, x plus b, fifth है x plus y plus z का whole square, x plus y का whole square, x plus y का cube and x minus y का cube इस सेशन में हम इन फॉर्मले के explanation करेंगे questions के तुरू आपको समझाने की कोशिश करेंगे कि ये formulas use कहां होते हैं, कब use होते हैं, kैसी use होते हैं, ये आपको अच्छे से समझाया जाएगा कि जब आप exercise 2.5 करने जाएं, तो आपको already पता हो, आपको already knowledge हो in formulas के और आप easily use कर सके तो चलिए exercise 2.5 के सबसे फॉर्मला की explanation करते हैं, उसके बाद हम exercise 2.5 start करेंगे please students, हमारी exercise 2.4 पे भी हमने video बनाई है, हमने chapter number 1, chapter number 2 पूरा cover किया है आप please उसके videos, उसके session attend करेंगे, आपको काफी help मिलेगी and अगर आपके कोई doubts है, please comment section में लिखिए, हम वो doubts surely solve करेंगे और आपकी help करेंगे so हमारी formula explanation में सबसे first formula है, x plus y का square which is x square plus y square plus 2xy, ठीक है अगर आप, for example, आपको question कैसे दिया होगा, आपको question में दिया होगा कि आपको समझीचे, आपको x दिया होगा है 100, आपको x दिया होगा है 100 और y दिया होगा है 3 तो आप इस question को कैसे solve परेंगे, आप वही formula लगाएंगे x plus y का whole square, x square कितना होगे, 100 का square plus y square is 3 का square, plus 2, 100 into 3 यह जाएगा 1, 10,000 plus 3, 3 is a 9, 3 to the 6 ठीक है, तो यह आगे 1, 0, 6, 0, 9 आपका answer ठीक है, एक तो आपको ऐसे दे सकते हैं कि simple x की value देदेगा और y की value देगा, और बोलेगा कि हाँ, मुझे x plus y की square की according बताइए कि हाँ, इसका answer क्या हैगा, ठीक है या तो फिर वह आपको question में बोलेगा कि 2x plus 1 का whole square बताओ कि क्या होगा 2x plus 1 का, ठीक है, तो आप इसमें क्या बता सकते हैं, यह क्या formula लग रहा है यह लग रहा है, x plus y का square, ठीक है, इसमें आपको x कितना दिया हुआ है, x दिया हुआ है, 2x और y कितना दिया हुआ है, 1 ठीक है, तो आप क्या करोगे, दिखो कि x plus y के whole square is equal to x square plus y square plus 2xy ठीक है, यह आपने formula लिख लिए, उसके बाद आप 2x plus 1 का whole square करेंगे x आपको क्या दिया है, 2x तो आपने दिखा 2x का whole square, plus y कितना दिया हुआ, 1 1 का whole square, plus 2 into me 2x into me 1, ठीक है, तो यह कितना आगे है, 2 2s of 4x का square plus 1 plus 2 2s of 4x, तो आपकी equation कैसी आगी, 4x का square plus 4x plus 1 या वो आपको question में ऐसे भी दे सकता है, कि आप मुझे एक number का whole square करके दिखाइए, और बताइए कि answer क्या होगा तो आप उसे ऐसे solve करेंगे अब आपका next formula है, x minus y का whole square, which is x square minus 2xy plus y square, ठीक है इस formula का क्या result है, x square minus 2xy plus y square, ठीक है, जब आप x plus y का whole square करते हैं, तो आपका answer होते है, x square plus y square plus 2xy, ठीक है और जब आप x minus y का whole square करेंगे, तो यह एक है, x square plus y square minus 2xy जब आप plus करेंगे, तो आपका plus होगा, जब आप minus करेंगे, तो आपका minus 2xy हो जाएगा, ठीक है अगर आप formula को solve भी करना चाहते हैं, तो solve भी करके देख सकते हैं, आपको यही result आएगा for example, जैसे कि अगर आप इसको यह formula जो है, यह x plus y square से ही बना है, कैसे, कि अगर आप, आपको x दिया हुआ है, x और आपको y दिया हुआ है, minus y, ठीक है, आप इसको x plus y के whole square में रखें इसको, तो आपने रखा x square plus y square plus 2xy, ठीक है तो यह x का तो x square हो गया, plus y के जगा हमने minus y का whole square रखा, plus 2 into x की value x, y की value में minus y दिया है, ठीक है तो यह x का square plus minus y square is y square plus minus minus 2x square, तो यह आगे न, आपका x minus y का whole square है, तो अगर आपको यह वाल्या formula याद है, तो आप x minus y का whole square का formula बहुत इसली बना सकते हैं, तो आपको यह question में भी ऐसे पूछेगा, कि 2x minus 1 का whole square बताओ, क्या होगा, तो इसमें आपका x क्या हो जाएगा, x आपका हो जाएगा, 2x और y हो गया, आपका 1, ठीक है, जब उसने आपसे 2x minus 1, तो आपको पताओ जाएगा, x minus 1 की बात करें, तो x minus y square की बात करें, तो x minus y square का formula क्या है, x square plus y square minus 2xy, ठीक है, तो यह 2x minus 1 का whole square का क्या होगा answer, x क्या है, 2x, तो यह हो जाएगा, 2x square plus 1 क्या है, 1 का square, minus 2 into me 2x into me 1, यह हो गया, 224x का square, plus 1 minus 4x, यह हो गया, 4x का square, minus 4x plus 1, ठीक है, तो यह आगा आपका answer, यह आपको ऐसे देगा, question में, कि आप ऐसे solve करके दिखाएगे, minus 2x minus 1 का whole square क्या होगा, तो आपकी equation next आपको ऐसे देगा, कि x square minus y square is x plus y and x minus y, यह एक फॉर्मला है, ठीक है, for example, जब आपको यह फॉर्मला दियाए, x square minus y square is equal to x plus y, x minus y, तो आपको question में दे सकता है, कि आप प्रोड़क करिए, 104 का 96 से, मतला आपको इसको मल्टिप्लाय नहीं करना है, आपको इस फॉर्मली के थ सकते है, 100 plus 4, ठीक है, और 100 minus 4, 100 minus 4 क्या होता है, 96 और 100 plus 4 क्या होता है, 104, देखे, फॉर्मला बनिया ना, a plus b, a minus b, तो इधर हम कॉनसी अडेंटिटी यूस करेंगे, इधर हम यूस करेंगे, a plus b, and a minus b, which is a square minus b square, ठीक है, तो इसको अम सॉल्व करते है, क्या आएगा इसमें, 100 कर square, minus 4 कर square, तो यह आगे, 10,000 minus 4, 4 is 16, ठीक है, तो यह आपका आगया, 9, 9, 8, 4 is your answer, कितना easy था इसको solve करना, multiply थोड़ा करना, in reality, इसे ऐसे solve करना, a plus b, a minus b, 100 plus 4, 100 minus 4, a, a same है, b, b, same है, तो यही फॉल्मला लगता है, simple, आपका next question है, x plus a, x minus a, which is x square plus a plus b plus ab, क्या है आपका x square plus a plus b, x plus ab, अगर आप इसे solve करें, multiply करें, तो आप कैसे करेंगे, x, मैं आपको इस formula को solve करवा रही हो, x, x plus b, plus a, x plus b, यह आपने इन दोनों को multiply किया, यह x रखा यहाँ पर, plus a इदर रखा, x plus b इदर, x plus b इदर, आपने x को x से किया, तो आए x square plus bx plus ax plus ab, ठीक है, यह आए x square plus, आपने a और b को common निकाल लिया, तो आपने लिखे लिया, b plus a, x plus ab, आप इसको ऐसे भी लिख सकते, x square plus a plus b, x plus ab, आपको यहीं मिल रहा ही formula, ठीक है, आप मतलब मैं आपको यह समझा रही हूँ कि आपको formulas learn करने की कोई जरूरत नहीं है, अगर आप इन्हें solve करेंगे तो आपको पता चल जाएगा, कि आपको formula का जो result आ रहा है, वो यहीं आ रहा है, आपको learn करने की कोई भी जरूरत नहीं है इन सब में, तो चलिए एक question करते हैं, इससे related, सो समझ लीजिए कि उसने आपको बोला है कि आपको product करना है, आपको product करना है, तो आप 103 को कैसे लिख सकते हैं, आप ऐसे लिख सकते हैं, 100 plus 3 and 100 plus 7, तो आपका यह आ गया, xx और यह आ गया, आपका a b, यह यह है न, x plus a, x plus b, xx आ गया और a b आपको मिल गया, तो यह क्या है आपका, यह हो गया, x plus a and x plus b, मला आपका x आ गया 100, a आ गया 3 and b आ गया आपका 7, ठीक है, आप इसको इस formula में put करेंगी, तो आपको answer मिल जागे आएगा, 100 का square, plus 3 plus 7, into 100, plus 3 into 7, तो यह हो गया 10,000, plus 3, 3 plus 7 is 10, 10 into 100 is 1000, plus 3, 7 is 21, तो आपका answer आ गया, 11021, मतलब आपको 103 को 107 से multiply करने के भी कोई ज़रूरत नहीं पड़ी, और आपने इसको simple एक approach से, एक formula के help से, easily तरीके से solve कर लिया, क्या है आपका X plus A, X plus B, X के आपका 100, और A के आपका 3, और B है आपका 7, आपने इस values को आपने इस formula में रखा है, जो आपका result आया था, और आपको answer मिलगे, 11021, without multiplication आपने इसको solve कर लिया, तो आपको ऐसे questions मिलेंगे, इससे hard आपको नहीं मिलेंगे, बट आपको practice करने की ज़रूरत है, आपको समझने की ज़रूरत है कि कौन सी जगहा पे कौन सा formula use होगा, ये समनना बहुत सरूरी है, आपको ये formula है, x plus y plus z ka whole square which is x square plus y square plus z square plus 2xy plus 2zx, ये formula मुझे बहुत easy लगता है, x plus y plus z ka whole square which is x square plus y square plus z square plus 2xy plus 2yz plus 2zx, समझ लीजे, आपको question में कैसे देगा, exercise 2.5 में आपको ये कैसे दिया होगा, समझ लीजे, आपको दिया होगा, x plus 2y plus 4z ka square, और वो बोलेगा कि भाई, बताओ कि आंसर क्या आता है इसका, इसको find करो, इसके अंदर एक suitable identity use करो, approach use करो और बताओ क्या आएगा, तो आपको पताओ चल रहे हैं कि इसमें 3 variables use हो रही है, तो of course मतलब कि ये, इसके अंदर ये वाला formula use हो का, ठीक है, तो आपको x तो x ही दिया हुआ है, और y आपको 2y दिया हुआ है, और z आपको 4z दिया हुआ है, ठीक है, तो सबसे पहले आप अपको अपना formula लिख लेंगे, x plus y plus z ka whole square is, x square plus y square plus z square plus 2xy plus 2yz plus 2zx, ठीक है, अब आप इस formula के अंदर ये values put कर देंगे, क्या है एक आपका, x की जगा x, x square, y की जगा 2y का whole square, z की जगा 4z का whole square, plus 2 x और y के दिये हुआ हमें 2y plus 2 into में y के दिये होए 2y into में z के दिये aan Ü5 Z plus 2 into mे 4z into में x के दिये हो हमें simple x ठीक है अब हम चलो इसको solve करते तो क्या है गा हमारा x square 2 to 4y का square 4 versus 16 z का square प्लस 2 x x 2 y क्या होगा 2 x 4 x y प्लस 2 x 2 is 4 4 x 4 is 16 yz प्लस 2 x 4 is 8 zx तो आपका अंसर क्या है x square plus 4 y square plus 16 z square plus 4 x y plus 16 yz plus 8 zx यह बहुत इसी है आपके लिए solve करना बस आपको पता होना जी कि आपको consistutable identity use करनी है कौन सा formula use करना है यह formula बहुत easy है आपको बहुत easy समझ में आ जाएगा use भी हो जाएगा बट प्लीज इसकी practice जरूर करेगा तो यह formula किया है x plus y plus z square is x square plus y square plus z square plus 2 x y plus 2 y z plus 2 z x तो आप इना ने formula यूज किया हुए x plus y का cube which is x cube plus y cube plus 3 x y plus x plus y तो यह formula क्या है x plus y का whole cube is x का cube plus y का cube plus 3 x y and x plus y ठीक है आपको यह question में कैसे देगा आपको question में बोलेगा कि आपको find करने है cube समझ लीजे आपको देदिये 2 x plus 1 का cube find करिए ठीक है तो आप क्या find कैसे find करेंगे जब भी आपको ऐसे दिया होगा आपके mind में यह हैगा यही बाला formula यूज करना है सबसे पहले अपना formula लिख दीजे x plus y का cube is x का cube plus y का cube plus 3 x y and x plus y ठीक है यह आपने लिख दिया अब आपने देखने कि x क्या और y क्या है क्योंकि उसी के base पे पूरा formula है तो x है आपका 2 x और y क्या आपका 1 ठीक है यह values इसमें रख दीजे इस formula में यहागे 2 x plus 1 का cube is 2 x का cube plus 1 का cube plus 3 into में 2 x into में 1 and 2 x plus 1 ठीक है 2 x का cube क्या आपका 2 x into 2 x 2 to the 4 4 into 2 x is 4 to the 8 x का cube यहागे plus 1 यहागे plus 3 into 2 x is 3 to the 6 x यहागे 2 x प्लस 1 ठीक है अब इसको solve करते है यहागे 8 x का cube plus 1 plus 6 x into 12 x is 6 x into 2 x is 12 x का square ठीक है 6 x into 2 x is 12 x का square plus 6 x 6 x into 1 is 6 x अब इसको कैसे हम लिखेंगे इसको हम लिखेंगे 8 x का cube plus 12 x का square plus 6 x plus 1 यहागे आपका अंसर आपको यह ऐसे गिया होगा exercise 2.5 में solve करने के लिए तो formula के आपका x plus y का cube is x cube plus y cube plus 3 x y and x plus y यह आपको बोलेगा कि भही find करिए 2 x plus 1 का cube तो जब भी आपको ऐसे दिया होगा तो आपके find में एकदम से आएगा कि हाँ मुझे तो यह वाला formula यूज करना है उसके बाद आप x और y identify कर लिजे और इस formula के अंदर put कर दीजे आपको आपका answer मिल जाएगा easily but the most important thing आपको पता हना चाहिए कि आपको formula कहा use करना है और कभ use करना है जैसे कि यहाँ पे आपको पता चल रहा है 2x plus 1 का cube पता चल रहा है कि यह formula यूज होना है यहाँ पे भी आपको पता चल रहा है कि हाँ 3 variables है square यह वाला formula यूज होगा तो but still अच्छे से careful तरीके से करिए आपको आपना answer मिल जाएगा अब आपको last formula दिया हुए x minus y का whole cube is x cube minus y cube minus 3xy and x minus y तो यह formula क्या है x minus y का cube is x cube minus y cube minus 3xy and x minus y अब यह सोच वे आपको question में कैसे देगा simple क्या दे सकता आपको लिख देगा 2x minus 3y का cube बताओ क्या होगा ठीक है अब उसने ऐसे लिख दिया तो आपको simple समझ में आ रहे है कि हाँ यही formula यूज होगा तो आप क्या लिखेंगे x क्या आपका 2x और y क्या आपका 3y ठीक है आप इसे इस formula में put कर दीजिए लिखेंगे 2x minus 3y का cube ठीक है हमने क्या लिखें x cube की जगा 2x का cube minus 3y का cube माइनस 3 इंटू में x क्या है अपना 2x इंटू में y क्या है 3y और यह हो जाएगा 2x minus 3y ठीक है यह होगा 2x का cube 2 to 4 4 to 8x का cube minus 3 3 सा 9 3 सा 27 y का cube यह होगा 3 2 सा 6 6 3 सा 18xy और यह आगे आपका ब्राकेट्स में 2x minus 3y ठीक है अब आप इसको solve करेंगे पूरा तो यह क्या आजाएगा आपका 8x का cube minus 27y का cube 18 2 सा कितना होता है 18 2 सा 36 x square y minus minus plus 18 3 सा is 54 x y का square ठीक है यह आपका आजाएगा answer बहुत simple है क्या है आपको formula पता आएगा x minus y का cube क्या होता है x cube minus y cube minus 3xy x minus y ठीक है उसने दिया आपको question में find करना है 2x minus 3y का cube आपने x find कर लिए 2y 2x और y find कर लिए 3y आपने जब x और y find कर लिए तो आपने उसकी value को put कर दिया इस formula में और आप कौन से मिल गया so the most important मैं एक बार यह और आपको formula इस लिए के दिखा रहे हूं x plus y का cube का formula क्या होता है x cube plus y cube plus 3xy and x plus y ठीक है यह x plus y cube का x minus y cube का formula क्या है बस sin change हो जाएंगे x cube minus y cube minus 3xy and x minus y सिर्फ sin change हो जाएंगे ठीक है x और y सेम है 3xy, 3xy, x plus y यहाँ पर x minus y हो जाएगा sin change हो जाएंगे किस से according sign change होंगे जिस according आपको formula find करने के लिए दिया गया अगर x plus y है तो plus के sign है अगर x minus y है तो minus को sign है I hope यह session आपको एक अच्छा explain करेगा formulas के बारे में जिससे की आप इन formula को use कर सकते हैं exercise 2.5 में और यह आपको help करेंगे आपके questions में